इस बच्चों आपने चुम्बक चुम्बक की शेत्र और चुम्बकी बल्रेखाओं के बारे में पढ़ाए Defense कि आपने यह भी देखा होगा कि यदि किसी दन्ळ चुम्बक पर लोह चुनों को बिखराया जाए तो आप चुम्बकी बल्रेखाएं देख सकते हैं बच्चों आपको पता है हम चुंब की बल रेखाएं खींच भी सकते हैं हम चुंब की बल रेखाएं खीचते है इसके लिए manipulate you कैज eight के शीदों कि अऐस्कता होगी स्वाभाविक है एक दंद चुम्बक तो चाहिए और सात में हमें चाहिए सफेद कोरा कागस, स्केल, पैन पैंसिल और ये चुम्ब की सुई, इस चुम्ब की सुई को आपने अपनी शालाओं में देखा होगा, इसमें ये जो तीरनुमा दिखाई दे रहा है, यही चुम्ब की सुई है, और ये स्वैम में एक चुम्बक है, आप जानते हैं, उत्तर और दक्षिन में ही ठैरती है, तो चलिए चुम्ब की बल्रेखाई खीचते हैं, इसके लिए हमें क्या करना है, इस कोरे कागस में सेंटर पर हमने एक यहां देखिए, लाइन खीची हुई है, और अब हमें इस चुम्ब की सुई की सीध में इस लाइन को सेट करना प कोई भी चुम्बक या चुम्ब की पदार्त आसपास ना हूँ, इसलिए हम इसे यहां दूर में रख देते हैं, ठीक है, अब हम इसे लमवद सेट कर लेते हैं, यह देखिए, यह सेट हो गया, चलिए, अब हमें इसमें तीर की तरफ जो नोक वाला दिखाई दे रहा है, य तो यह बिल्कुल सुई हमारी सीध में है, अभी हम इसे फिक्स कर लें, यह देखिए, थोड़ा सा अगर हिल भी जाए तो आप इसे पुना सेट कर लें, और इसके बाद कागज को अच्छी तरीखे से, सेलो टेप की साहिता से आप फिक्स कर लें, यह देखिए, अब हमारे कागज की स्थिति नहीं बदलेगी, और अब हम उत्तर और दक्षिन जो है, वो मार्क कर देते हैं, जो नोग की तरफ होगा, वो उत्तर को दिखाएगा, और जो टेल है इसकी, वो होगी आपकी साउथ याने दक्षिन धुरू का, ठीक है, अब हम इस चुम्बी की सुई को यहां से हटाते हैं, और यह दर्ण चुम्बक यहां ले आते हैं, ठीक, तो देखे यहां N हमने लिखा हुआ है, तो इसको भी इसी प्रकार लिखें, रखें कि यह उत्तर की तरफ, यह N के साथ N और S के साथ S हो गया, यहां इसे आप चुम्बक को रखने के बार इसकी स्थ कागस पर उकेर ले, यह हमने कर लिया, ठीक है, अब चुम्बक की बल रेखाएं खीशने के लिए, चुम्बक की सुईकी आफशकता होगी, आपको करना क्या है, देखें, चुम्बक की जो बल रेखाया हैं, वह हमेशा उत्तर से निकलती हैं, इसलिए हम इसे यह देखें, आपको इस सीरे से चिपका हुआ है, और इसकी जो पूछ वाला हिस्सा है, उसके सामने आपको एक निशान लगाना है, यह देखें, यह प्रक्रिया अच्छे से समझ लीजिए, अब हम क्या करेंगे, इस तीर को इस निशान के बिलकुल सामने इस प्रकार रखेंगे, और फ बढ़ाती जानी है, और इस से जो बिंदू आपको मिल रहे हैं, इनको मिलाने से हमें चुमकिय बल रिखाए दिखाई देंगी, यह देखिए, यह फिर से आगे बढ़ते जाते हैं, यह देखें, नोग के सामने इस निशान को कर लिया, और उसके बाद फिर पूछ के प्रत सामने आपने फिर निशान लगा दिया, बिल्कुल, अब इनको मिला लेते हैं, यह देखिए, यह पहली चुमकिय बल रेखा जो है, हमें यहां मिल गई, इसको मिला लीजिए, ठीक है, और अब अगली चुमकिय बल रेखा खीच लेते हैं, यह देखा, आपने फिर से इस सिरे पर और उसके बाद पुना वही प्रक्रिया, और इसी प्रकार बिंदू प्राप्त करकर के, आप चुमकिय बहुत सारी बल रेखाएं खीच सकते हैं, यह हो गए, तो देखे वच्चों, हमने कितनी सारी चुमकिय बल रेखाएं खीच ली में जा रही है ऐसी बहुत सारी बल रेखा हैं यहां पर हैं कुछ बल रेखा हैं जो है यह देखिए यह दक्ष्णी दुरू की तरफ आ रही है इन में कुछ में हमने अरो निशान लगा दिया है अब जैसे इसमें नहीं लगा हुआ यह कि धर होगा क्योंकि यह दक्ष्णी द तो ये चुमकी बल रेखाए हमने खीची ऐसी और भी चुमकी बल रेखाए आप इसमें खीच सकते हैं साथ ही बच्चों क्या आप जानते हैं हमारी प्रिथ्वी एक चुमक की तरह कारे करती है यह जो चुमक है इसके चारों तरफ आप जो शेत्र देख रहे हैं यहां भी दो यहां हमें ऐसे बिंदु प्राप्त हूंगे जहां पर चुम्मक्य रेड़ा लगा चुम्मक्य कोना, और पिथवी की द्वारा लगाया गया चु हम की बल समान और विपरीत होगा उस cambiar पर कोई चुमब कट्व नहीं रहेगा और ऐसे बिंदू को हम उदासीन मिंदू कहते हैं चलिए इस चुमकी क्षेत्र में हम उस बुंदू को ढूंगते हैं उसके लिए हमें क्या करना होगा फिर से चुमकी सुई की मदद लेंगे और इस चुमकी सुई को देखिए यहां पर आपको इन जो बल रिखाए हैं जो वक्रिय हैं इन से एक शेत्र दिख रहा होगा यह दे कि इसे इस प्रकार सुई के ऊपर रखकर क्लॉकवाइज एक बार घुमाईए और एक बार एंटी क्लॉकवाज घुमाईए देखिए कि क्या यह सुई आपकी आलपीन के साथ घुमती है इसे देखते हैं यह देखिए यहां नहीं घुम रही है थोड़ा और स्थान बदल कर सुई को अलग-अलग स्थानों पर रखकर देखना होगा देखिए यहां पर देखते हैं यह देखिए यह जो है हमारी आलपीन के साथ चुम्ब की सुई क्लॉकवाइज भी घुम रही है और एंटी क्लॉकवाइज भी घुम रही है तो यह हमें मिल गया उदासीन बिंदू देखिए फिर से देखिए यह देखिए और फिर आपको इस तीर पर आलपीन की इस नोग को ऐसे रखना है और फिर घुमाना है तो देखो बच्चो इस प्रकार हमने यह उदासीन बिंदू प्राप्त किया तो बच्चो हमें उदासीन बिंदू मिल गया है अब इस की सुई के चारु तरफ ऐसे निशान लगा दीजे यह निशान हम लगा देते हैं इस प्रकार से और आप इस स्केल की सायता से आप दो लाइन इस तरग खीच लीजे और यह जहां इंटरसेक्ट करेंगे जहां प्रतिछेत करेंगे वही बिंदू आपको उदासीन बिंदू के मिलेगा ठीक है तो यह बिंदू हमको उदासीन बिंदू के रूप में मिल गया इसको हम ऐसे गोला बनाकर यहां बीच में दिखा देते हैं ठीक है आपको पता है यह जो क्षेत्र आपको यहां चुमकी बलरेखाओं से घिरा हुआ दिख रहा है यहां भी आपको एक और दिखाओं किस नहीं है और जब आपको इस प्रकार का शेत्र मिल जाए तो वहां आपको दोनों उदासीन बिंदू को ढूणना है